आज हम बात करेंगे wheat यानी गेहूं हार्ट पेशेंट्स के लिए अच्छा है या नहीं, हार्ट पेशेंट्स को या खासकर ऐसे पेशेंट्स को जिनका वज़न ऑलरेडी ज़्यादा है उनके लिए अच्छा है नहीं, क्या इसमें अच्छी बात है, क्या इसमें बुरी बातें हैं। और आगे बात करेंगे कि gluten कंटेनिंग प्रोडक्ट्स यानी कि wheat, बार्ली, राई, ये सब में gluten होता है, तो gluten हार्ट पेशेंट्स के लिए अच्छा है कि बुरा है, क्योंकि काफ़ी लोग हमसे पूछते हैं कि सब राइस का तो काफ़ी लोग बोलते हैं कि राइस अच्छा है कि बुरा है। राइस के बारे में हमने भी ऑलरेडी एक फुल वीडियो किया है कि राइस ले सकते हैं कि नहीं। पर wheat का जहाँ तक सवाल है, क्या चपाती लेना भी लोगों के लिए अच्छा है या नहीं, गेहूँ से बने हुए प्रोडक्ट्स लेना भी अच्छा है कि नहीं, ब्रेड भी wheat से बनता है वो लेना अच्छा है कि नहीं, whole wheat bread और रेगुलर ब्रेड में क्या डिफरेंस है, होल ग्रेन से बनी हुई चपाती और रेगुलर रिफाइंड आटे से बनी हुई चपाती, इसमें क्या डिफरेंस है। तो ये चीज़ों को आज डिस्कस करने का प्रयास करेंगे कि हार्ट पेशेंट्स के लिए क्या अच्छा है क्या बुरा है। देखिए, गेहूं की जहाँ तक बात है, गेहूं के बने हुए चपाती वगैरह की या रोटियों की बात है, गेहूं एक अच्छा प्रोडक्ट माना गया है जिसमें फाइबर कंटेंट भी अच्छा है, जिसमें न्यूट्रिशंस वैल्यू भी अच्छी है, विटामिन मिनरल्स अच्छे हैं, तो इसलिए हेल्थ के लिए अच्छा है, हार्ट पेशेंट्स के लिए बुरा नहीं है, अनलेस एंड अनटिल आपको gluten सेंसिटिविटी हो। gluten सेंसिटिविटी एक ऐसी बीमारी है जिसमें गेहूं के अंदर होने वाला gluten से पेशेंट को एलर्जिक रिएक्शन होता है। celiac disease या स्प्रू करके डिजीजेज होती है जिसमें gluten सेंसिटिविटी होती है पेशेंट को, और गेहूं से बने हुए प्रोडक्ट खाने के बाद उनको पेट गड़बड़ हो जाता है, जीआई डिस्ट्रेस हो जाता है। एक सीरियस बीमारी है जिसे सीलियाक स्प्रू बोलते हैं, वो पेट वाले बीमारियों की कैटेगरी में आती है। वो पेशेंट्स को अगर होती है तो गेहूं खाना उनके लिए बैन रहता है। पर अदरवाइज अगर किसी पेशेंट को सीलियाक स्प्रू नहीं है, gluten सेंसिटिविटी नहीं है, तो ज़्यादातर पेशेंट्स के लिए गेहूं खाना बुरा नहीं है। गेहूं खाने का प्रॉब्लम कहाँ पे आता है? अगर हम ज़्यादा रिफाइंड ग्रेन्स लेते हैं या फुली प्रोसेस्ड ग्रेन लेते हैं। फुली प्रोसेस ग्रेन में क्या होता है कि गेहूं का जो ब्रान यानी ऊपर का जो हस्क होता है वो हटा दिया जाता है और उसके सारे लेयर्स जैसे जर्म लेयर और एंडोस्पर्म लेयर, ये सारे लेयर्स उसमें नहीं मिलते हैं। तो इसकी वजह से क्या होता है कि जब हम वैसा गेहूं खाते हैं तो उसमें हाई प्रोसेस्ड होने की वजह से उसका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होता है, उसकी हेल्थ बेनिफिट्स कम होती है क्योंकि उसमें विटामिन मिनरल निकल जाते हैं, फाइबर कंटेंट निकल जाता है, ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होता है। तो वैसा गेहूँ से बने भी अगर रोटी हम लेते हैं या वैसा गेहूँ से बना हुआ वाइट ब्रेड अगर हम लेते हैं तो वो आपके लिए ग्लाइसेमिक इंडेक्स उसका ज़्यादा रहता है, सडनली शुगर उससे स्पाइक अप करेगा और आपके हेल्थ के लिए वो अच्छा नहीं माना जाता है। उससे खाने की भूख बढ़ती है, ओवर ईटिंग होता है और over a period of time weight बढ़ता है। तो अगर किसी का वज़न ज़्यादा है तो उसके लिए भी वो अच्छा नहीं है। अगर आप वाइट ब्रेड खा रहे हैं या प्रोसेस खा रहे हैं तो उसमें आपका ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा होने की वजह से भूख ज़्यादा लगेगी और आपका खाना बढ़ जाएगा, आपका वज़न बढ़ जाएगा, अनहेल्दी है वो। हाँ, अगर आप whole wheat bread ले रहे हैं या होल व्हीट से बनी हुई आटा ले रहे हैं, उससे रोटी चपाती बना रहे हैं तो वो हेल्दी है, उसमें क्योंकि फाइबर कंटेंट ज़्यादा होता है तो आपको भूख उतनी ज़्यादा नहीं लगेगी, ग्लाइसेमिक इंडेक्स उतना ज़्यादा नहीं है। ग्लाइसेमिक इंडेक्स का बेसिक मतलब ये है कि जैसे हम कोई खाना खाते हैं तो खाना खाने के बाद तुरंत शुगर लेवल स्पाइक अप हो जाता है। अगर वो ग्लाइसेमिक इंडेक्स किसी फूड का ज़्यादा है तो जैसे हम खाते हैं तो उसको खाते ही तुरंत शुगर लेवल शूटअप हो जाता है, जो कि अगर लो ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाला फूड होगा तो उसमें शुगर लेवल धीरे से बढ़ेगा, धीरे कम होगा, तो बॉडी को इंसुलिन प्रोडक्शन करने के लिए टाइम मिलता है। हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स वाले फूड में होता है कि जैसे हम खाते हैं शुगर लेवल तुरंत बढ़ जाता है, शुगर उसके बाद तुरंत कम हो जाता है, जिसकी वजह से बॉडी को सडन इंसुलिन बनानी पड़ता है और उसका लेवल्स में बहुत ज़्यादा फ्लक्चुएशन आता है इंसुलिन के, जिसकी वजह से पेशेंट को डायबिटीज़ होने का चांस, वज़न बढ़ने का चांस, ओवर ईटिंग होने का चांस, शुगर लेवल्स में बहुत फ्लक्चुएशन होने का चांस, ये सब बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है। तो ये अनहेल्दी माना जाता है। कोई भी फूड प्रोडक्ट जिसका हाई ग्लाइसेमिक इंडेक्स है वो डायबिटिक पेशेंट्स के लिए या हार्ट पेशेंट्स के लिए बुरा माना जाता है। वज़न ज़्यादा है वैसे पेशेंट्स के लिए भी बुरा माना जाता है। अगर आप रिफाइंड ग्रेन्स ले रहे हैं या ज़्यादा प्रोसेस्ड आटे से बने हुई चीज़ें ले रहे हैं तो वो आपके लिए बुरा माना जाएगा, वज़न बढ़ेगा। अगर आप whole grains ले रहे हैं तो वो आपके लिए अच्छा माना जाएगा, उसमें फाइबर कंटेंट अच्छा है, हेल्दी भी है, विटामिन मिनरल्स भी ज़्यादा अच्छे मिलेंगे, तो आपके लिए बुरा नहीं है। लास्ट में बात करेंगे gluten सेंसिटिविटी <laughs> जिनको है, वैसे लोगों में आप क्या gluten से बनी हुई चीज़ें लेना चाहिए या नहीं लेना चाहिए। ऑब्वियसली अगर gluten सेंसिटिविटी किसी को है तो उसको एलर्जिक रिएक्शन हो सकता है, तो उसको गेहूँ, बार्ली, राई ये सब चीज़ें नहीं लेना चाहिए, उनको ग्लूटेन फ्री प्रोडक्ट्स ही लेना चाहिए। उनको चावल वगैरह खा सकते हैं, दूसरे प्रोडक्ट जिसमें gluten नहीं है वो खा सकते हैं। celiac disease रेयर डिजीज़ है, बहुत कॉमन नहीं है, तो इसलिए ऐसा नहीं है कि हर आदमी जिसको पेट खराब हो रहा है रोटी खाने के बाद उसको celiac disease है। हाँ, अगर बार बार आपको हो रहा है वैसा खाने के बाद तो डेफिनेटली आपको चेक कराने की ज़रूरत है, पर ये थोड़ा सा रेयर डिजीज़ है, उतना ज़्यादा कॉमन नहीं है, तो इसलिए अगर किसी व्यक्ति को gluten से रिलेटेड ग्रेन्स अगर खाने भी हैं, यानी कि wheat, बार्ली, राई अगर हार्ट पेशेंट्स को खाना भी है और उसको अगर एलर्जिक रिस्पॉन्स नहीं आ रहा है तो उनमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा और इससे रेगुलर पेशेंट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, हार्ट पेशेंट में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, डायबिटिक पेशेंट में कोई खास फ़र्क नहीं पड़ेगा, और अगर किसी को हार्ट फेलियर वगैरह भी है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। तो अगर gluten का आइसोलेटेड आपको सेंसिटिविटी का प्रॉब्लम नहीं है तो आपके लिए ये खाने में कोई बुराई भी नहीं है, तो क्योंकि आपको इसमें प्रॉब्लम नहीं आएगी। अगर आपको बार बार पेट का गड़बड़ हो रहा है और आपको प्रॉब्लम है तो ग्लूटेन फ्री ग्रेन्स आप ले सकते हैं। whole grains में होल wheat, बार्ली, राई सब में ज़्यादा रहता है, तो ये सबको आप कंपेरेटिवली अवॉइड करेंगे तो ज़्यादा अच्छा है। अगर आपको पहले से डॉक्यूमेंट सेंसिटिविटी है या celiac disease है तो ये सबको बिल्कुल ना खाएं, नहीं तो हेल्थ बिगड़ने का थोड़ा चांस है। बाकी लोगों के लिए इतना कोई दिक्कत नहीं है और ये हेल्दी और बैलेंस डाइट का फ्रूट्स और वेजिटेबल्स के साथ अगर व्हीट को हम ले रहे हैं तो उसमें कोई ज़्यादा प्रॉब्लम नहीं आना चाहिए। तो आज के टॉपिक पे हमने बात की कि रोटी या व्हीट से बने हुए प्रोडक्ट्स हार्ट के पेशेंट्स के लिए अच्छे हैं या बुरे हैं। आप चावल के लिए तो ऑब्वियसली हम लोग काफ़ी सचेत रहते हैं क्योंकि ग्लाइसेमिक इंडेक्स ज़्यादा रहता है, तो रोटी या ब्रेड में भी क्या हमें ये सब चीज़ों का ध्यान रखने की ज़रूरत है। और जिन लोग का वज़न ज़्यादा है खासकर या डायबिटीज़ है उनके लिए प्रॉब्लमेटिक तो नहीं है। तो moral of the story is कि अगर हम रिफाइंड ग्रेन्स ले रहे हैं तो बुरा है, प्रोसेस ग्रेन्स ले रहे हैं तो बुरा है, whole grains ले रहे हैं, अनरिफाइंड ग्रेन्स ले रहे हैं तो ज़्यादा हेल्दी या ज़्यादा अच्छा है।
यदि इस टॉपिक को संबंधित आपकी कोई कमेंट्स, क्वेरीज, सजेशन है, कोई और टॉपिक्स पर आप चाहते हैं वीडियोस बनाएं, कोई पेशेंट रिलेटेड क्वेरीज है तो नीचे कमेंट सेक्शन में उनके बारे में बताइए, हम उन्हें कवर करने का प्रयास करेंगे। अंत में मैं Dr Navin Agrawal तहे दिल से आपका शुक्रिया अदा करूँगा कि आपने इस टॉपिक को एंड तक देखा। जो लोग हमारे चैनल पर नए हैं उन्हें रिक्वेस्ट करूँगा कि चैनल को सब्सक्राइब करें। ऐसा करने से चैनल को कंटिन्यू करने के लिए हमें मोटिवेशन और इंस्पिरेशन मिलती है। जब भी हम कोई नया कंटेंट अपलोड करते हैं तो आपको उसका नोटिफिकेशन मिल जाता है। जो लोग हमारे चैनल पे बहुत ज़्यादा डिटेल में वीडियो कंटेंट्स को नहीं देखना चाहते उनके लिए रेगुलर बेस पे हम यूट्यूब शॉर्ट्स अपलोड कर रहे हैं, जिसमें सारे चैनल का ब्रीफ या शॉर्ट समरी हम आपको देते हैं। आप इसको देख सकते हैं। हमारे ये यूट्यूब शॉर्ट्स हम यूट्यूब पे भी अपलोड कर रहे हैं, फेसबुक और इंस्टाग्राम पे भी अपलोड कर रहे हैं। आप वहाँ पे भी हमें फॉलो कर सकते हैं। तो आपको सारे टॉपिक्स का 1 मिनट में ब्रीफ समरी मिल जाएगा, जिसमें आपको मोटी मोटी बात या सेलिएंट फीचर्स टॉपिक के मिल जाएंगे बिना ज़्यादा डिटेल में गए। और जो लोग हमारे चैनल पे बहुत सारे वीडियोज़ हैं उनको अगर टॉपिक्स ढूंढने में दिक्कत आ रही है कि इतने सारे टॉपिक्स में हम अपने मतलब के टॉपिक्स कहाँ ढूंढें, हमें ये टॉपिक चाहिए कि नहीं चाहिए, कैसे ढूंढें, तो उनके लिए हमने प्लेलिस्ट बनाया हुआ है। जो बीमारी आपको है, जैसे BP, sugar, cholesterol, heart attack, heart failure, angioplasty, bypass, diet, exercise, ये सारे प्लेलिस्ट बने हुए हैं। आप स्पेसिफिक प्लेलिस्ट पर जाइए, इनका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स और कमेंट सेक्शन में छोड़ दे रहा हूँ। आप उसको क्लिक करेंगे तो आपको ज़्यादा रेलेवेंट कंटेंट मिलेगा बिना ज़्यादा ढूंढने की मेहनत करें।